So good afternoon all of you. Please put the heading interest rates. Interest rates. ठीक है, ध्यान से सुनना हम क्या बोल रहे हैं। सबसे पहले हम लोग को ये समझना पड़ेगा कि हम लोग को ये क्यों पढ़ना है, ठीक है। आज जैसे तुम लोग अगर बैंक में जाते हो तो हम लोग जो टाइम वैल्यू ऑफ मनी किए उसमें क्या था कि मैंने बोला हमेशा N is number of years, right. But अगर आप लोग थोड़ा क्लोजली देखोगे, sir your screen is very hazy, okay I will share my screen, don't worry, just give me a minute, it's okay now, yeah. If there is any problem you all can, uh, switch on your mic and you all can communicate, okay. तो देखो अब, अब क्या है, जैसे बैंक में अगर हम लोग जाते हैं तो क्या होता है, अलग-अलग टाइम पीरियड का प्रोडक्ट होता है। जैसे क्या होता है, एक होता है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट, एक होता है short term investment. Money market investment में क्या होता है, वो आपका दिन, हर दिन का भी हिसाब होता है वहां पर, ठीक है ना, हर दिन का हिसाब होता है। जैसे अगर आप पैसा दो दिन के लिए बोरो करना चाहते हो या फिर आप हफ्ता भर के लिए डिपॉजिट करना चाहते हो, ठीक है, तो वहां पर ऐसा कोई टाइम लिमिट नहीं है। आपको प्रोडक्ट्स मिलेंगे हफ्ता भर से लेकर के छह महीना से लेकर के पांच साल दस साल, ठीक है। तो हम लोग को क्या है ना, हर टाइम पीरियड का इंटरेस्ट रेट या फिर डिस्काउंट रेट निकालना आना चाहिए। आज अगर मान लो मेरे को पर एनम का इंटरेस्ट रेट दे दिया है तो उससे मेरे को एक महीना, दो महीना, तीन महीना, चार महीना, पांच महीना, दो दिन का मेरे को इंटरेस्ट रेट निकालना आना चाहिए, कन्वर्जन करना आना चाहिए, ठीक है। ये इसका फर्स्ट पार्ट हो गया। एंड दूसरा पार्ट क्या है, जैसे शेयर मार्केट में क्या होता है, आप देखते हो एक शेयर है जिसका दाम है नब्बे रुपया, तो वो नब्बे से कभी सत्तासी आ जाता है, कभी 87.5, कभी 86 आ जाता है, कभी 92। तो वो क्या होता है, वो आपको हर सेकंड एक रिटर्न दे रहा है। It's not necessary कि वो जो रिटर्न है वो पॉजिटिव हो या फिर नेगेटिव हो, बट वो आपको हर सेकंड कुछ रिटर्न देता है, ठीक है। आपने कैलकुलेटर मांगा था ना, एक बार ऑफिस में जाओ, बोलो सर का कैलकुलेटर देने, एक बार मेरा कैलकुलेटर से, तो वो हर सेकंड आपको कुछ रिटर्न देता है, ठीक है। तो that is force of interest. तो यही दोनों चीज हम लोग को आज के क्लास में समझना है, ठीक है। तो ठीक है, एक चीज समझना, जैसे मिला एसबीआई बैंक, तो एसबीआई बैंक का क्या पॉलिसी है, ये लोग हाफ ईयरली इंटरेस्ट देता है, हाफ ईयरली इंटरेस्ट देता है तीन परसेंट करके, माने हर छह महीना में तीन परसेंट से पैसा कंपाउंड होगा, ठीक है। तो तुम यहां पर जमा कराया मान लो एक सौ रुपया, पहला छह महीना के बाद में क्या हो जाएगा, इंटू 1.03, दूसरा छह महीना के बाद में क्या हो जाएगा, अगेन इंटू 1.03। हम लोग अब से सब कुछ कंपाउंड इंटरेस्ट के हिसाब से ही करेंगे, unless and until I don't tell you the word simple और कमर्शियल, ठीक है। तो ये हो गया मेरा एक साल का, राइट। तो अगर मान लो एक और बैंक है एक्सिस बैंक, यहां पर क्या होता है, क्वार्टरली होता है, एक साल में दो हाफ ईयर चार क्वार्टर, दो हाफ ईयर चार क्वार्टर। यहां पर आपको क्वार्टरली मिलता है 2% करके, ठीक है। तो आपने 100 रुपए यहां जमा कराया तो 3 महीना के बाद में क्या हो जाएगा, इंटू 1.02, फिर 3 महीना के बाद में क्या हो जाएगा, इंटू 1.02, फिर 3 महीना के बाद में इंटू 1.02, इंटू 1.02। तो अब आप ये चीज समझिए कि पैसा कितना बार कंपाउंड हो रहा है। अब आपको अगर यहां पर मैं बोलूं ये जो है आपका 3% आपको देख के लग रहा है यहां पर क्या है, ये 6% साल का है, बट ये 6% साल का नहीं है, उससे ज्यादा है। कितना है मैं आपको बताता हूं। This is 1.03 square minus one. Calculate करना, देखना 0.0609 आएगा। चेक करो, सब लोग अपना कैलकुलेटर निकालो, तो जल्दी जल्दी हाथ चलाओ। तुमको पता कैसे नहीं चला कि क्लास है?
ग्रुप में ऐसे इतना स्पैम मैसेजेस आते हैं।
स्पैम, मेरा मैसेज स्पैम है।
नहीं आपका नहीं, इतना सारा टेक्स्ट आता है ना, तो इसीलिए।
ओके, यहां पर क्या होगा, 1.02 टू the power 4 minus 1 करो, यहां पर कितना आ रहा है,
Zero point zero eight zero point zero eight
0.0824। अब मेरा बात समझना, अगर हम लोग फर्स्ट लुक देखें, किसी को अगर हम नहीं पढ़ाए हुए हैं तो वो क्या सोचेगा, 3% 6 महीने का है तो साल का हो जाएगा 6%। इसको अप्रॉक्स रेट बोलते हैं, बट एक्यूरेट रेट क्या है, 6.09%। अगेन एक्सिस बैंक के बारे में सोचो कितना है, अगर हम अप्रोक्सीमेटली सोचे तो 2% क्वार्टर का होने से 8% साल का होता है, लेकिन एग्जैक्ट रेट कितना है, 8.24%। ठीक है, तो यही हम लोग को समझना है कि जब कंपाउंडिंग जो है उसका जब टाइम पीरियड चेंज होता है तो उसका यहां पर अलग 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 हम लोग को नोटेशन बना के उन्होंने दिया है। तो वो पहले इसको कॉपी कर लो एक बार। बेसिकली फैक्टर से माइनस वन करेंगे तभी ना तुम्हारा इंटरेस्ट रेट आएगा, नहीं तो वो फैक्टर बना हुआ रहेगा ना। फैक्टर में फैक्टर क्या होता है, एक रुपए डाला तो कितना बना, ठीक है, और इंटरेस्ट रेट क्या होता है, कितना परसेंट रिटर्न आ रहा है, ठीक है।
नेक्स्ट वीक से Excel का भी क्लास चालू हो जाएगा, ठीक है। प्लीज Excel का बेसिक्स आप लोग प्लीज संडे तक करके रखिए, ठीक है। हो गया एला? हाँ डन, ठीक है। अब एक बात ध्यान देना, ये डन है तो ओके। और तुम लोग को ना CS1 का, अ, मतलब बेसिक्स का क्लास देगा, ठीक है, 4-5, तो वो तुम लोग धीरे धीरे करके देखते रहना। अभी उसका काम नहीं आएगा, उसका काम आएगा चैप्टर नंबर 14-15 से, once we start with insurance company वाला पार्ट, ठीक है। तो वो बेसिक्स जो है स्टैट्स वो तुम लोग को थोड़ा बहुत करके रखना है, ठीक है, फिर भी देख लेना। ये हो गया ना, ठीक है। अब हेडिंग लगाना नोटेशंस। तो नोटेशंस में ध्यान दीजिएगा, नोटेशंस में ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले नोटेशंस में ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले आई, आई के लिए लिखिए annual effective rate of interest. I के लिए लिखिएगा annual effective rate of interest, annual effective rate of interest, ठीक है। एक और चीज है, डरना मत, आई टू बाई टू, सुनो ये आई स्क्वायर नहीं है, this is just a notation. I ऊपर में 2 है, ब्रैकेट है और नीचे में डिवाइड बाई 2 है। इसका मतलब लिखो half yearly effective rate of interest, half yearly effective rate of interest. अब एक बात बोले क्या, ऊपर वाला एग्जांपल से बताओ आई टू बाई टू क्या है, ऊपर में जो भी एग्जांपल ली है उससे बताओ आई टू बाई टू क्या है, 3%। I two by two three percent है, तो आई टू क्या है, 6% इंटू टू, वो जो मैंने बोला ना अप्रोक्सीमेटली 6% है, that is I to. माने जबरदस्ती कोई चीज को एनुअलाइज करने को बोलते हैं nominal rate of interest which is I two, ठीक है। जबरदस्ती उसको एनुअलाइज कर दे, लेकिन क्या इफेक्टिवली मेरे को 6% मिल रहा है? नहीं, इफेक्टिवली कितना मिल रहा है, 6.09%, ठीक है। आई टू बाई टू लिखा। नेक्स्ट लिखना आई फोर बाई फोर, एक साल को 4 भाग में डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, क्वार्टर। तो this is what quarterly effective rate of interest. उसके बाद में आ जाएगा आई ट्वेल्व बाई ट्वेल्व, तो ये क्या हो जाएगा बोलना मेरे को, मंथली, ठीक है, monthly effective rate of interest. ये बताना क्या हो जाएगा, आई थ्री बाई थ्री, एक साल को 3 भाग में डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, 4 मंथ्स। तो this is what 4 monthly, this is what 4 monthly effective rate of interest.
अगर हम लोग करेंगे I three sixty five by three sixty five तो क्या हो जाएगा? डेली, ठीक है। ऊपर वाला एग्जांपल से देख के बताना, आई फोर बाई फोर क्या है? टू परसेंट, तो आई फोर क्या है? एट परसेंट। मतलब हर क्वार्टर में इफेक्टिवली मेरे को दो परसेंट मिलेगा, एनुअल में अप्रोक्सीमेटली मेरे को आठ परसेंट मिलेगा, और एनुअल में इफेक्टिवली मेरे को eight point two four percent मिलेगा। एक साल में अगर क्वार्टरली कंपाउंडिंग हो रहा है तो चार बार कंपाउंडिंग, मंथली कंपाउंडिंग हो रहा है तो बारह बार कंपाउंडिंग, और अगर हाफ ईयरली कंपाउंडिंग हो रहा है तो दो बार कंपाउंडिंग। क्लियर है? हाँ, इस बैच का मन कर रहा है नाम दे दे स्टे अहेड बैच, क्योंकि जब लोग स्टार्ट करेंगे ना तब हम लोग खत्म करेंगे। बस आप सबका साथ चाहिए और कोई भी क्लास मिस मत करना, ठीक है। कुछ भी हो तो हमको बोल देना, मेरे से जितना हो पाएगा हम एडजस्ट कर देंगे, बट मिस नहीं करना है क्लास को, ठीक है ना। मैंने जो लोग भी सारा हम लोग के यहाँ का ट्रैक रिकॉर्ड है, ये हम लोग अभी अपना एडवर्टीजमेंट के टाइम पे बताते नहीं है, जिसने भी हंड्रेड परसेंट क्लास किया है वो आज तक कभी फेल नहीं हुआ है। माने ये हम लोग के यहाँ का ट्रैक रिकॉर्ड है, मतलब आज तुम स्टार्ट कर रहे हो ना अभी, मैंने जो भी ऐसा कोई है कि जो हंड्रेड परसेंट क्लास किया उसका कभी वो बच्चा फेल नहीं हुआ है। ये शुरू से लेकर अभी तक का ट्रैक रिकॉर्ड रहा है, ठीक है। तो कोई भी क्लास मिस नहीं करना है, ठीक है। चलो तो ये हो गया, ठीक है, ओके। इसके बाद लिखना, हेडिंग लगाना, nominal rate of interest, nominal rate of interest. एक और चीज, जैसे क्या होता है हम लोग, आ, ये अपना अपना कंफर्ट का बात है, जैसे शुरू का जो पोर्शन है ना, शुरू के, अ, तेरह चैप्टर, इट्स क्वाइट सिंपल, ठीक है, उसमें ज्यादा कुछ वैसा हार्ड एंड फास्ट वैसा कुछ नहीं है, हम पढ़ाएँगे तुम लोग को इजी लगेगा, but the main problem starts from chapters seventeen eighteen onwards, ठीक है। So what I am planning is I want to spend more time on those topics, okay. So उसके लिए क्या है कि तुम लोग अभी वाला जो पार्ट है ना उसको तुम लोग जितना अच्छा से करेगा तुमको उधर में उतना कम प्रॉब्लम होगा, ठीक है, क्योंकि हम लोग के पास में टाइम रहेगा उस टाइम पे, तो हम लोग मतलब वो सारे जो पोर्शंस है, मैंने जो कंटिजेंसीज वाला जो पार्ट है, will spend more time on that, ठीक है। नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट लिखो, these are annualised rates of interest, these are annualised rates of interest, these are annualized rates of interest, these are also known as convertibles.
as they can be easily converted into effective rates of interest. These are annualized rates of interest, full stop. These are also known as convertibles as they can be easily converted into effective rates of interest, full stop. ठीक है? These are approx rates. These are approx rates. These are approx rates. ठीक है? Full stop. Example, I2 is equal to, I2 का मतलब लिखवा रहे हैं, I2 का मतलब लिखवा रहे हैं, nominal rate of interest, nominal rate of interest, I2 का मतलब लिखवा रहे हैं, nominal rate of interest convertible half yearly, nominal rate of interest convertible half yearly, nominal rate of interest convertible half yearly. ठीक है, उसी तरीके से I12 लिखना, nominal rate of interest, nominal rate of interest convertible monthly, nominal rate of interest convertible monthly. ठीक है ना, ओके। अब पूरा मतलब तुम लोग को शायद समझ में आ जाए। जैसे देखो, अब जैसे मैं तुम लोग को बोलता हूं आई टू बाई टू है फाइव परसेंट, इसका मतलब क्या है, हर हाफ ईयर में मेरे को इफेक्टिवली फाइव परसेंट मिलेगा, एनुअली अप्रोक्सीमेटली मेरे को टेन परसेंट मिलेगा, एंड एनुअली इफेक्टिवली मेरे को कितना मिलेगा, ध्यान एक बार देख लो पहले। वन पॉइंट जीरो फाइव क्या है, आधे साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर, इंटू वन पॉइंट zero five करेंगे, अब ये एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर हो गया, माइनस वन करेंगे मेरे को इंटरेस्ट रेट मिल जाएगा। देखो तो कितना आ रहा है, पॉइंट वन जीरो टू फाइव आ रहा है कि नहीं आ रहा है, चेक करो। पॉइंट वन जीरो टू फाइव आ रहा है कि नहीं आ रहा है, चेक करिए। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, ओके, ठीक है ना, ओके। तो ये हम लोग का कंप्लीट हो गया। तो अब जैसे देखो, अब आते हैं मेन पार्ट में, यहां तक ठीक है। अब देखो ए जीरो टू वन, इसका मतलब क्या है, accumulation factor from time zero to time one, accumulation factor from time zero to time one, ठीक है, ए जीरो टू वन। तो मैं इसको लिख सकता हूं ए जीरो से जीरो पॉइंट फाइव ठीक है, इंटू ए 0.5 से 1, लिखो मत संग संग रुक जाओ, तो ये हो जाएगा मेरा 1 प्लस आई। यहां पर मेरे को एक साल का इंटरेस्ट रेट यूज करना है। यहां पर मैं क्या कर सकता हूं, 1 plus I two by two, 1 plus I two by two. I two by two क्या है, half yearly effective rate of interest. उसमें प्लस वन करेंगे तो क्या बन जाएगा, आधे साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर। ठीक है, तो ये आधे साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर हुआ, ये और आधे साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर हुआ, टोटल मिला के क्या हो गया, एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर। तो दाहिना तरफ भी एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर और बायां तरफ भी एक साल का accumulation factor. So this is what, 1 plus I two by two का। Don't you think हमने अभी जस्ट यही चीज किया, 1.05 का स्क्वायर, उससे जब माइनस वन कर रहे हैं तो मेरा आई आ रहा है, राइट। कॉपी कर लो इसको, ये इसका जनरल फॉर्मूला है, 1 plus I is equal to 1 plus I P by P whole to the power P. अब अगर मान लो क्वार्टरली रहेगा तो क्या रहेगा, चार बार करेंगे तो 1 plus I four by four whole to the power four. वहां पर क्या हो रहा है, number of times compounding is being done in a year is 4 times. Clear everyone? ये पहला फॉर्मूला है, इसको लिख लो एकदम अच्छे से, कॉपी दो, ठीक है। हाँ, अब जैसे मान लो मेरे को आई दिया हुआ है 5% या फिर 0.05, मेरे को आई फोर निकालना है। ध्यान से देखो कैसे निकालेंगे। 1.05 is what, 1 plus I four by four whole to the power, तो यहां पर क्या हो जाएगा, 1.05 to the power one by four minus one whole into four is what, I four. Solve करिए इसको, 1.05 फिर पावर में जाकर के
Point zero four nine zero
भेज दिए ग्रुप में how to use calculator. सबके पास में F X eighty two E S plus calculator होना चाहिए, ठीक है। कितना आ रहा है आंसर?
Zero
0.049089, ठीक है, ठीक है एला, क्लियर एवरीवन? कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं, दिक्कत नहीं है, ठीक है, ओके नेक्स्ट, ठीक है। अब आ जाइए इसके बाद में, आ, अब जैसे मान लो मेरे को आई फोर दिया हुआ है 3%, अपने को आई टू निकालना है, ध्यान देना सुनो, आई फोर दिया हुआ है, आई टू निकालना है, तो आई फोर से एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर बनाते हैं। कैसे बनाएँगे? 1 plus I four by four whole to the power, और आई टू से कैसे बनाएँगे? 1 plus I two by two का स्क्वायर। तो अब जैसे क्या हो जाएगा, 1 plus point zero three I four, sorry हाँ, point zero three by four whole to the power, क्योंकि मैंने आई फोर is 3% दिया है, तो आई फोर बाई फोर क्या हो जाएगा, 0.75%, which is what, point double zero seven five, है ना। पॉइंट सेवन फाइव परसेंट मतलब क्या होता है, point double zero seven five, ठीक है। सॉल्व करिए इसको। Now this is equal to 1 plus I two by two का स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा, one point double zero seven five whole to the power four by two minus one whole into two. Solve करिए इसको। एक जन बोल रहा है point zero three zero one, five to six decimal places में आंसर होना चाहिए, ठीक है।
जो लोग भी अगस्त वाला ग्रुप में आ गया ना, वो लोग मेन ग्रुप छोड़ देना, नहीं तो कंफ्यूजन होगा तुम लोग को, ठीक है। मेन ग्रुप में कोई नहीं रहेगा, मेन ग्रुप छोड़ दो, वो अभी सितंबर वाले लोगों के लिए है, ठीक है। हो गया एला, ठीक है, डन। अब तुम लोग के लिए एक प्रैक्टिस क्वेश्चन। जब ये बोला प्रैक्टिस क्वेश्चन मतलब सेवा भाव, ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आता है, बट ये हम लोग सेवा भाव से करते हैं ताकि हम लोग का कॉन्सेप्ट अच्छा हो, ठीक है। तो हम लोग को आई दे दिया है 0.1, आप लोग को निकालना है I two, I four, I twelve, ठीक है, आई सिक्स। चलिए ये चार से और एक I three, ये पांच चीज निकालिए फटाफट।
हाँ कितना आ रहा है बोलो? तो एसी बंद करना दो मिनट के लिए। हाँ बोलो।
Zero point zero nine seven seven six one one
zero point zero nine seven six one और
zero point zero nine six four five
फिर
zero point zero nine five six eight
last वाला
zero point zero nine six zero seven.
वाला नहीं, आई सिक्स, आई सिक्स का।
इसका बोलो लास्ट वाले का क्या आ रहा है, zero point zero nine six eight four, ठीक है, ठीक है। अब यही सेम चीज हम लोग डिस्काउंट में भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो डिस्काउंट वाले का हम लोग का क्या बनेगा, one minus D is what, एक साल का डिस्काउंट फैक्टर, ठीक है, is one minus DP by P whole to the power P, ठीक है। और एक और हम लोग बना सकते हैं जो कि मोस्ट जनरल है, one plus I is what, one by one minus D, एक साल का accumulation factor is equal to one by एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर। या फिर इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, one plus I P by P whole to the power P is what, one by one minus DP by P whole to the power P, ठीक है। तो यहां पर जरूरी नहीं है कि ये वाला पी और ये वाला पी दोनों सेम होगा, नहीं, हम लोग यहां पर क्या चीज इक्वेट कर रहे हैं, एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर को वन बाय एक साल का डिस्काउंट फैक्टर से, ठीक है। कॉपी कर लीजिए, ठीक है, हाँ हो गया ये वाला। आई फोर हम लोग को दिया हुआ है एट परसेंट, डी टू निकालो, तो कैसे निकालेंगे, one plus I four by four whole to the power four is equal to one by one minus D two by two का स्क्वायर। सॉल्व करिए इसको, तो कैसे सॉल्व करेंगे बोलो, one plus point zero eight by four whole to the power four is what, one by one minus D two by two का स्क्वायर। चलो इसको सॉल्व करो, ये लो हुआ, कितना आ रहा है इसका आंसर?
Zero point zero seven seven six.
0.0776। D दिया हुआ है तुम लोग को 8%, कैलकुलेट D2 D4, ये दोनों कैलकुलेट करिए।
डी टू आ रहा है point zero eight one six, हम्म, और डी फोर कितना आ रहा है? हम्म,
Zero point zero eight two.
Zero point zero eight two five. एक क्वेश्चन लिखना, the constant nominal rate of interest, the constant nominal rate of interest convertible quarterly is 15% per annum. ठीक है, full stop. Calculate AV after 7 years of a payment of pound 300. तो क्वार्टरली हम लोग को दे दिया 7 साल, 7 साल में कितना क्वार्टर होगा? सेवन फोर जा 28 क्वार्टर्स, मतलब पैसा को 28 क्वार्टर्स आगे लेके जाना है। और हम लोग को नॉमिनल दे दिया, ये हम लोग को क्या दे दिया? आई फोर, आई फोर दिया है 0.15, तो आई फोर बाई फोर क्या हो जाएगा? 0.03 करो
Zero point zero three seven five.
सेवन फाइव, ठीक है। तो हम लोग क्या इक्वेशन बनाएँगे? 300 into one point zero three seven five to the power 28 is equal to जो भी आ रहा है, ठीक है, सॉल्व कर लो।
ठीक है, अब एक बात समझना, कितना आ रहा है इसका आंसर?
Eight forty point nine.
840.9।
Nine nine nine.
ठीक है, अब नेक्स्ट हेडिंग लगाना फोर्स ऑफ इंटरेस्ट। ठीक है, फोर्स ऑफ इंटरेस्ट। अब मेरी तरफ देखो, तो ये जो टॉपिक है ना फोर्स ऑफ इंटरेस्ट का, इसका मतलब पहले लिख देना कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग। तो कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग का मतलब क्या होता है, जैसे हम लोग करते हैं ना आई ट्वेल्व, अब क्या हो जाएगा, अब ये आई इंफिनिटी हो जा रहा है, माने हम लोग का टाइम पीरियड बहुत छोटा हो गया है। ठीक है, हर सेकंड रिटर्न आ रहा है, हर मिनट रिटर्न आ रहा है, तो अब हम लोग उसका प्रॉपरली कर नहीं पाएंगे, बहुत कंबरसम हो जाएगा। तो बोल करके इसको हम लोग डेल्टा से डिनोट करते हैं। कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग का मतलब क्या होता है, फोर्स ऑफ इंटरेस्ट या फिर डेल्टा। ठीक है, अब यहां पर एक कॉम्प्लेक्स पूरा डेरिवेशन है जो हम लोग को रिक्वायर्ड नहीं है, ठीक है, तो हम लोग वो नहीं करेंगे। ठीक है, नॉर्मली समझना, वन प्लस आई क्या है, एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर जब हम लोग को annual effective rate of interest दिया हुआ है। अब अगर हम लोग को फोर्स ऑफ इंटरेस्ट देगा तो हम लोग करेंगे e to the power delta. E का मतलब क्या होता है, एक्सपोनेंशियल, और डेल्टा मतलब क्या होता है, फोर्स ऑफ इंटरेस्ट। आपको दे देगा ऐसा कुछ continuous compounding 5% per annum, force of interest 5%, तो हम लोग डेल्टा समझेंगे उसको। ठीक है, और ये हम लोग का कन्वर्जन का रूल है, one plus I is what, e to the power delta. ठीक है, अब एक बात समझना, कब अप्लाई करेंगे, जब हम लोग को आज जैसे मान लो 10 साल का टाइम पीरियड है और हम लोग का वीकली कंपाउंडिंग हो रहा है, तो उस केस में हम लोग उसको कंटिन्यूअस मान के करेंगे, because weekly भी कर सकते हैं बट रिजल्ट्स में उतना फर्क नहीं आएगा, चाहे तुम वीकली करो चाहे तुम कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग मान के करो। ठीक है, तो हम लोग कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग देख के लगाए कब लगाना है हम लोग को। हम लोग के सिलेबस में जब भी हम लोग को बोल देगा कि आ, माने फोर्स ऑफ इंटरेस्ट दे देगा तब तभी हम लोग को लगाना है। ठीक है, ये भाई करो, कॉपी कर लो उसको। अब अगर इस तरीके से देखें तो one plus I to the power n क्या है मेरा, ए जीरो टू एन, तो ये क्या हो जाएगा मेरा e to the power delta n. वहीं पर मेरा we zero to N क्या हो जाएगा, e to the power minus delta n. ठीक है, लिख देना, इसके बाद नोट में लिख देना, delta is the nominal rate of interest per unit time convertible continuously. ठीक है, आई इंफिनिटी का मतलब ही डेल्टा होता है। ठीक है, हम लोग को डेल्टा दे दिया है 8% पर एनम, पीवी दे दिया है 500, टी दे दिया है 3 इयर्स, एवी निकालो। तो एवी कैसे निकालेंगे? 500 into e to the power point zero eight into three, right? Solve करो, इसका कितना आ रहा है आंसर एवी का?
Six thirty-five point five five six.
six thirty Five point जो भी है। अब हम लोग को एवी टाइम 5 का दे दिया 800, हम लोग को डेल्टा दे दिया 9%, हम लोग को 5 साल पुल बैक करना है प्रेजेंट वैल्यू निकालने के लिए। तो क्या करेंगे, 800 e to the power minus point zero nine into five, solve कर लीजिए इसको।
ये वाला आपका नया वाला 2022 का मैथ्स है, चैप्टर नंबर 4 है, time value of money chapter number 3, ठीक है, ठीक है, हो गया डन।
सर ई क्या है समझ नहीं आया।
क्या चीज?
ई क्या है?
ई एक्सपोनेंशियल है बेटा, E is exponential, E is E के पावर में। जैसे, अ, आप यहाँ पर क्या कर रहे हो, जैसे आई इंफिनिटी जो है उसको हम लोग डेल्टा से डिनोट कर रहे हैं, ठीक है। डेल्टा मतलब क्या है? Continuous compounding. जैसे मान लो अगर यहाँ पर 2 रहता तो मतलब एक साल में 2 बार कंपाउंडिंग। अभी यहाँ पर इंफिनिटी है, इसका मतलब क्या है, बहुत बार कंपाउंडिंग हो रहा है। जैसे कि हर सेकंड कंपाउंडिंग, हर मिनट कंपाउंडिंग, हर दिन कंपाउंडिंग। तो भी माने एक्चुअल में क्या होता है, आप हर दिन करो चाहे आप हर आधा दिन करो, आपके आंसर में उतना फर्क नहीं आएगा। तो इसीलिए इस सबको हम लोग एक लिमिटिंग वैल्यू डेल्टा ले लेते हैं, ठीक है। एंड कन्वर्ट कैसे करेंगे, ई पावर डेल्टा। अगर फोर्स ऑफ इंटरेस्ट देगा तो accumulation factor for 1 year is E के पावर में डेल्टा, ठीक है। दूसरे वाले सम का आंसर क्या आ रहा है,
Five hundred ten point one zero.
510 Point,
Ten. One zero.
ठीक है। अब एक क्वेश्चन करो, डी हम लोग को दे दिया है 9%, हम लोग को निकालना है I D two I twelve delta, ये चारों चीज हम लोग को निकालना है। सॉल्व करो इसको।
कितना कितना आ रहा है बोलना? 9.89%, 9.21%, 9.47%, 9.43%। ये चारों आया है क्या? चेक करो तो एक बार। यहां तक करो।
One nine zero zero one zero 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 minus
मैं।
One plus I constant का डेल्टा, फिर टी इस तरफ जाता है तो लॉग हो जाता है।
ठीक है।
एल एन
वन
शायद सिर्फ मुझे याद है वन लॉग हो जाता है।
ट्वेंटी
लॉग होगा या एल एन होगा माइनस
ठीक है।
वन zero nine
Point zero nine one plus one zero
Financial
और क्या था?
Um, पता नहीं एल एन से मुझे इतना पढ़ी थी उतना लॉग ट्वेल्व का पता था वो नहीं पता।
ये
लॉग।
Done? Okay, now please put the heading force of interest as a function of time. ठीक है, तो जैसे हमने क्या देखा, डेल्टा कांस्टेंट था, राइट? बट ऐसा जरूरी नहीं कि over time, over a span of 5 years, 10 years delta same रहे। तो अब क्या है, now delta has become a function of time t. तो मेरा जो फंक्शन है वो कुछ इस तरीके से दिखेगा, 0.02 प्लस 0.01 टी। अब इसका मतलब आप लोग समझिएगा, इसका मतलब क्या है, delta has become a function of time t. ठीक है, तो अब जैसे जैसे मेरा टी बढ़ेगा वैसे वैसे मेरा डेल्टा चेंज होगा। इसको बोलते हैं delta as a function of time.
आज जैसे तुम लोग जब मॉडल करता है कोई भी चीज को तो तुम लोग धीरे धीरे करके क्या होता है, रियल लाइफ में जाता है। आज जैसे इंटरेस्ट रेट है, कोविड आया तो इंटरेस्ट रेट गिरा, अभी फिर धीरे धीरे करके इंटरेस्ट रेट बढ़ रहा है। तो ये तो रियल लाइफ चीज हुआ ना कि भाई इंटरेस्ट रेट चेंज होता है, इंटरेस्ट रेट कांस्टेंट थोड़ी रहता है। तो this is a more practical approach, ठीक है ना, delta T. Now how to solve this thing. हम लोग अभी देखिए एन इयर्स का अक्यूमुलेशन फैक्टर हमारा आ रहा था e to the power delta N, लेकिन अगर हम लोग देखें इसको क्लोजली तो ये है क्या, e to the power delta plus delta plus delta ऐसे करके है, ठीक है। डिस्क्रीट में हम लोग सम करते हैं क्योंकि वहां पर डेल्टा कांस्टेंट था, बोल के सम कर दिए तो अपना काम चल गया। यहां पर क्या करना पड़ेगा, हम लोग को इंटीग्रेट करना पड़ेगा। यहां पर अगर मेरे को ए जीरो टू एन निकालना है तो मैं क्या करूंगा, exponential integration zero to N delta T D T. Basically integration क्या है, कंटिन्यूअस समेशन। इंटीग्रेशन का मतलब क्या होता है, कंटिन्यूअस समेशन। एक्सपोनेंशियल का मतलब क्या है, ई के पावर में। अरे e to the power delta N था ना, तो डेल्टा एन क्या था, delta plus delta plus delta N times. लेकिन अब क्या करना है, मेरे को डेल्टा टी के सारे वैल्यूज को सम करना है, कहां से कहां तक, जीरो से एन, ठीक है। तो इसको कॉपी कर लीजिए। और यही अगर मेरे को निकालना हो, मान लो v zero to N, तो ये हो जाएगा exponential minus integration zero to N delta T D T. ये माइनस किस चीज का है बोलो तो, वेरी गुड, डिस्काउंटिंग फैक्टर का, वन बाय वाला चीज है। आप अगर अक्यूमुलेशन फैक्टर को वन बाय करोगे तो माइनस आएगा ही, ठीक है। सब लोग बोलेंगे समझ में आया कि नहीं आया, सारे ऑनलाइन वाले बच्चे फटाफट से बताएंगे यस और नो। आयुष जोशी, अदिति, आदित्य, अक्षिता, अमन, दीप्ति, देव, दीप्ति, दिया, हर्ष, हर्षित, कनिष्का, मान्या, ओमकार, अ, प्रसन्ना, प्रतिभा, प्रियांशी, राहुल, रिया, साहिल, संजू, सानिया, शाश्वत, शिवानी, श्रेया, स्पर्श, सुहानी, सुहित, तनीषा, वैभव, सब लोग बताएंगे। हाँ सब लोग लिख रहे हैं, समझ में आ गया, ठीक है। चलो तो ये हो गया। अब इस पे एक सम कर लो, अब इस पे एक सम कर लो, तो ये मेरा डेल्टा टी एस को कॉपी कर लो, ठीक है। तुमको क्या निकालना है, तुमको इस डेल्टा टी से निकालना है A zero two eight, A five two eight, ठीक है। मैं तुमको एक करके दिखाऊंगा, बाकी सब तुमको करना है, ठीक है। ध्यान से देखना। ए जीरो टू एट का मतलब क्या होता है, ए जीरो टू एट का मतलब हो जाएगा exponential bracket integration zero to eight delta T मेरा क्या दिया हुआ है, point zero two plus zero point zero one T whole into D T, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए आप लोग। सॉल्व करेंगे कैसे, Exponential point zero two into eight, समझ गया ना? टी आएगा तो eight minus zero plus point zero one by two, समझा क्या बोले तो टी स्क्वायर बाई टू, तो उसका बाई टू इंटू सिक्सटी फोर, क्योंकि जीरो वाला तो दोनों जीरो हो जाएगा, ठीक है। देख लो और इसको सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। एक्सपोनेंशियल मतलब ई के पावर में। सर आप ई के पावर में इंटीग्रेशन क्यों नहीं कर दिए? कंबरसम हो जाता ना ई के पावर में बाबा इंटीग्रेशन, इसलिए ई एक्स भी लिख के नीचे लिखते हैं, ठीक है। सॉल्व करिए इसको, कितना आ रहा है वाला बताना एक बार।
Exponential point four eight into point exponential into zero point
hmm, कितना आ रहा है बस के लिए बता दो मेरे को।
One point six one six
zero.
one point six one six Zero seven और ए फाइव टू एट कितना आ रहा है?
zero seven.
दूसरा वाला कितना आ रहा है?
One point two nine zero zero four six.
one point two nine Zero four, ठीक है। अब ये वाला क्वेश्चन एकदम आराम से करो।
Yes.
N T N S T.
फर्स्ट वाला क्या लिखा है? फर्स्ट वाला क्या
नहीं वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट को ही कर देना
इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन
ज़ीरो से ज़ीरो से
इंटीग्रेशन
फिर ज़ीरो से
इंटीग्रेशन
अब इसका इंटीग्रल आ गया।
हम्म।
ज़ीरो
सॉल्व
हाँ
इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन
फिर ऊपर से वो
अब इंटीग्रेशन याद भी नहीं आता है।
इंटीग्रेशन ज़ीरो
वही तो है।
फिर उसको माइनस करके स्क्वायर करेंगे।
वही तो है।
क्योंकि टेन माइनस फोर स्क्वायर
अब मेंटल इंटीग्रेशन
हाँ ज़ीरो ज़ीरो टू अल्फा होता है।
माइनस हम्म नहीं इतना प्रेप करना पड़ेगा।
हाँ तो लिख लेते हो पहले।
नहीं
तो लिख के देखो बार ऐसे नहीं कुछ।
चार तो लिखा है, पाँच तो पीरियड वाला है ना, हाँ तो लिखा है। वन फोर
बस दो मिनट लगाने की फोन चालू। कितना है इसका answer?
Eight thirty six point eight one nine.
8।
Thirty six point eight one nine.
Next question, what you have any query? Delta T दिया हुआ है हम लोग को 0.08, 0.13 माइनस 0.01 टी, Calculate PV at t is equal to 3 of a payment of dollars, Vashisht से बात करो ना, बैठा उधर में, dollars 500 at time 10. Part 2 of the question, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, लिखना। कैलकुलेट दी, या फिर wait, calculate I, calculate I that is equivalent, calculate I that is equivalent to variable force of interest from time 3 to time 10. देखो इसमें पहला वाला पार्ट तो बहुत इजी है। पहला वाला part PV at time t is equal to 3 of a payment of 500, तो 10 से 3 पे लाना है, तो पहले 10 से 5 पे लाएँगे, फिर 5 से, तो हम ये तुम लोग को सजेस्ट करेगा, पहले तुम लोग निकालो v, रुक जाओ अभी कुछ कॉपी मत करना, v three to ten which is v three to five into v five to, ये आ गया मेरा डिस्काउंट फैक्टर आ गया। बोलते हैं calculate I that is equivalent to variable force of interest. मैंने अगर 10 से 3 पे टानेंगे तो जो मेरा डिस्काउंट फैक्टर आएगा आई से भी वो सेम आना चाहिए। तो हम लोग कैसे करेंगे, ध्यान दो इसको। हम लोग को 7 साल डिस्काउंट करना है, तो 1 plus I to the power minus seven. आराम से पहले सोचो, अगर कंपाउंड इंटरेस्ट रहता है तो मेरा डिस्काउंटिंग फैक्टर क्या होता है, 1 plus I to the power minus N, और यहाँ पर मेरा एन क्या है, now this should be equal to ये जो हम लोग निकाले हैं वी थ्री टू टेन। 7 साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर और ये भी 7 साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर। बोलता है उसके बराबर का आई निकालिए, उसके बराबर का annual effective rate of interest निकालिए। तो इसी तरीके से तो करेंगे, ठीक है। या फिर ऐसा भी कर सकते हैं, ये जो डिस्काउंटिंग फैक्टर है इसको 1 बाय कर दो तो मेरा 7 साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर आ जाएगा, और फिर 1 plus I to the power 7 कर देंगे। क्लियर? हाँ, ये सम सॉल्व करिए। बोलो कोई प्रॉब्लम हो रहा है तुमको, बोलो।
Sir इसमें पहले थ्री टू फोर और फिर वो टेन
क्यों 5 पे ब्रेक है ना, कंटिन्यूअस में फर्क नहीं पड़ता है, less than less than equal to का फर्क नहीं पड़ता है कंटिन्यूअस में। हाँ यस यस राहुल कमात।
सर लास्ट क्लास का एक डाउट था, वो एंड में पूछूं या अभी?
हाँ नहीं बोलो क्या बात है।
वो एक क्वेश्चन था, मैंने आपको टाइप किया है, ये क्वेश्चन था 4600, ये बुक में था, invested at time zero, proceeds at 10, और इसमें प्रिंसिपल ऑफ कंसिस्टेंसी लगाते हैं।
हम्म, हम्म।
उसमें मेरा ये क्वेश्चन था कि ए जीरो टू टेन जब हम कैलकुलेट करते हैं, it's lower than A zero to nine, तो
वो एरर होगा, वैसे नहीं होता, वो क्वेश्चन में कुछ एरर होगा।
ऐसा तो है नहीं ना कि एक साल में
नहीं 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 नहीं,
होगा नहीं।
देखिए नेगेटिव भी हो सकता है, वैसा कोई बात नहीं है, बट, अ, हाँ नेगेटिव क्यों नहीं हो सकता, नेगेटिव हो सकता है, उसमें क्या है।
एक साल में बस, अ, अगर प्रिंसिपल ऑफ कंसिस्टेंसी जब हम लगाते हैं तो आई का वैल्यू you are saying it, वो ऐसा हो सकता है
हाँ डिक्रीज भी हो सकता है ना, उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, डिक्रीज भी हो सकता है, ऐसा कोई बात नहीं कि डिक्रीज नहीं हो सकता, डिक्रीज हो सकता है, ठीक ही है, ऐसा कोई बात नहीं है।
लेकिन टेंथ ईयर में डिक्रीज होगा क्योंकि बाकी ईयर में
हाँ उसमें क्या है, नहीं उसमें, उसमें ऐसा कोई बात नहीं, कभी भी हो सकता है वो तो।
कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ हाँ ठीक है, ये वाला देखो, इसके बाद में, आ, पहले वाले पार्ट का आंसर कितना आ रहा है अपना, उसका नाम क्या है, लास्ट बेंच, उसको बुलाओ, तुम्हारे आ रहा है आपका आंसर आ रहा है,
ठीक।
हाँ, बट कंफ्यूज हूँ, प्रॉब्लम है।
कौन सा वाला बोलो, कौन सा वाला बोलो,
वी थ्री कॉमा फाइव कैसे फाइंड
वी थ्री कॉमा बोलो। हाँ आपको कम्युनिकेट करना पड़ेगा, वी थ्री कॉमा फाइव। आप देखो कि पहला 5 साल का कांस्टेंट है, राइट, तो आपको 3 से 5 मतलब 2 साल हो गया, तो 2 साल का आपको डिस्काउंटिंग फैक्टर निकालना है, तो अपन कैसे करेंगे, e to the power minus point zero eight into two, और ये वाला कैसे करेंगे, exponential minus integration 5 to 10 0.13 minus point zero one T whole into D T. Clear, ठीक है, और फिर आपको उसको मल्टीप्लाई करना है 500 से, ठीक है, सॉल्व करिए इसको।
आज का लास्ट क्वेश्चन है ये। वीकेंड के लिए काम दे रहे हैं, ठीक है। एक अगर मेरा सम्स क्लास होगा ना तो वो हम डाल देंगे ड्राइव पे, ठीक है। देखो दोनों पे पैरेलली डलता है, और तुम लोग का बैच का नाम मैंने दे दिया है दिसंबर 22 एंड अप्रैल 23, तो तुम लोग को वही वाला फॉलो करना है। कुछ अगर, अ, इजी सा रिकॉर्डिंग होगा मेरे को देना होगा तो वो मैं उसमें ही डालूँगा और मैं ग्रुप में इंटीमेट भी करूँगा, तो स्पैम नहीं होता है वो, ठीक है। उसको पढ़ना पड़ता है दिन में 3 से 4 बार। तो, अ, जैसे एक अगर इसका सम्स का क्लास होगा तो वो मैं डालूँगा, वो तुम लोग को वीकेंड पे देखना है, ठीक है। और नेक्स्ट क्लास नेक्स्ट वीक में होगा, और फिर हम लोग Excel का पहले एक डाउट क्लास करेंगे। तो तुमको अगर बेसिक्स में कोई भी प्रॉब्लम है तो वो मैम एक बार रिवीजन करवा देगी। पहले एक तो बेसिक उसका डाउट क्लास रखेंगे नेक्स्ट वीक में, और उसी दिन पेपर ए का भी क्लास होगा, ठीक है। इसको करो पहले, ये वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। कंटिन्यूअस वाले पार्ट से मिनिमम 10 से 12 नंबर का क्वेश्चन मेन एग्जाम में आएगा ही आएगा, ठीक है। पहला वाला आंसर आ गया क्या आप लोग का?
Three three twenty three point six.
कितना आ रहा है? 323.63, ठीक है। अब देखो इसको हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं, एक मिनट, ये जो आया है ये तो डिस्काउंटिंग फैक्टर मैंने फोर्स ऑफ इंटरेस्ट वाला यूज करके आया है, और मेरा अक्यूमुलेटेड वैल्यू कितना है, 500 है क्या?
हाँ।
हाँ, तो हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं, 323.63 into one plus I to the power seven is 500। यहां से भी सेम कंसिस्टेंट आंसर आएगा, ठीक है। यहां से आई निकाल लीजिए, कितना आ रहा है बताइए। ठीक है, आज के लिए इतना ही पढ़ेंगे।